प्रिय मित्रों, आज हम कोऑर्डिनेट Geometry या त्रिविमीय ज्यामिति या टू डायमेंशन Geometry इत्यादि का अध्ययन करेंगे। यदि आप लोगों ने अभी तक इस चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यूट्यूब पर जाकर O dot P dot T R I V D I लिखिएगा तो आपको जो है सब्सक्राइब हो जाएगा। सब्सक्राइब करने के लिए लिखेंगे O dot P dot T R I V D I. क्या करेंगे आप, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लिखेंगे O dot P dot T R I V D I. YouTube पर जाकर O dot P dot T R I V D I subscribe करेंगे तो चैनल आ जाएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं lecture number one, coordinate Geometry, त्रिविमीय ज्यामिति। हम सभी क्लासेसों के लिए सीबीएसई कोर्स, कॉलेज का कोर्स या एमपी बोर्ड का कोर्स हो, क्लास टेंथ हो, इलेवेंथ हो, ट्वेल्थ हो, हम क्या-क्या करना चाहेंगे आज हम पॉइंट लिखना चाहते हैं। पहला पॉइंट लिखना चाहते हैं हम projection, P R O J E C T I O N, projection. Projection का अर्थ हमारा यहाँ पर शुद्ध हिंदी में कहें तो प्रक्षेप है, या यूँ कहें कि छाया है। छाया के बारे में अध्ययन करना चाहते हैं। छाया, शेडो, प्रक्षेप मतलब शेडो। तो पहले हम क्या अध्ययन करेंगे? PROJECTION. तो पहले पॉइंट के लिए मैं आपको चर्चा करके यहाँ बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ना चाहते हैं? PROJECTION.
तो PROJECTION की तैयारी के लिए मैं यहाँ पर कार्य करना चाहता हूँ। तो मैं आपको PROJECTION के लिए एक डायग्राम बना रहा हूँ, आप लोग देखिएगा उस डायग्राम को। मैंने यहाँ पर देख रहे हैं कि यह ओ है, यह एक्स एक्सिस है, एक्स अक्ष है, यह ओरिजिन है और कौन है, मूल बिंदु है। वो आपका कौन है, वो आपका जो है वो इज ओरिजिन, ओ मूल बिंदु है, ओ मूल बिंदु है। ओ कौन है, मूल बिंदु है। अब हम यहाँ पर एक लाइन आपको दिखाना चाहते हैं, एक रेखा हम खींचना चाहते हैं। तो वो लाइन मान लीजिए आपकी यहाँ पर यह आपकी एक लाइन है, यह आपकी एक लाइन, एक रेखा खींचिए। इस रेखा के दो पॉइंट हुए, ये पॉइंट हुआ ए और ये पॉइंट हुआ आपका बी। देखिए ये पॉइंट क्या हुआ, ए बी, और ये पॉइंट हुआ आपका ए। अब आपका यहाँ पर तीन कोऑर्डिनेट में से मतलब एक्स अक्ष के कोऑर्डिनेट को मैं यहाँ ब्रैकेट खुला रखूंगा, यहाँ पर पहला एक्स वन, तो इस दिशा में दूसरे को ब्रैकेट ओपन रख रखा है और यह लिख रखा है एक्स टू। तो इसके आपके एक्स अक्ष में दिशा में तो हम यहाँ पर एक परपेंडिकुलर डालना चाहते हैं, एक लंब डालना चाहते हैं। आप यहाँ पर लंब देखिएगा, यहाँ पर मैं ए से एक लंब रेखा ओ एक्स पर गिराना चाहता हूँ। देखिए यह हमारी रेखा आपने परपेंडिकुलर लाइन, ये लाइन कौन सी हो गई, परपेंडिकुलर लाइन हो गई। इसे हमने एम पॉइंट दिया, मान लीजिए यह एम बिंदु है।
एक और मैं परपेंडिकुलर डालना चाहता हूं। यहां पर बी से हम एक परपेंडिकुलर लाइन एक्स अक्ष पर खींचेंगे। ये देखिए डॉटेड लाइन देख रहे हैं आप, डॉटेड लाइन, यह डॉटेड लाइन आप देख रहे हैं, ये डॉटेड लाइन आपकी एक्स अक्ष पर एन बिंदु पर मिलती है। किस बिंदु पर मिलती है? एन। ए बी कौन है? रेखा है। ए बी इज लाइन. यहां पर दूसरा पॉइंट मैं लिख रहा हूं, A and B any two points given. Hindi में कहूं तो ए और बी, ए तथा बी कोई दो दिए गए बिंदु हैं, दो दिए गए बिंदु हैं, तो A and B any two points given दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? देखिए ए बिंदु है और यह बिंदु है। अब ओ से ए तक आप देख रहे हैं, ये ओ से ए तक, यहां से डिस्टेंस, डिस्टेंस ओ से लेकर ए तक, ये वाली डिस्टेंस आपकी एक्स वन है। ओ से ए तक कितनी है? ओ से ए तक आपकी डिस्टेंस जो है वह कितनी है? एक्स वन है। अब ओ से एन तक की डिस्टेंस मैं लिखने वाला हूं। कहां से कहां तक? ओ से, देखिए ये ओ से कहां तक? एन तक। ये डिस्टेंस है वह एक्स टू है। ये यहां पर डिस्टेंस कहां से कहां तक? ओ एन और ओ एन। तो इसे मैं यहां पर लिख देता हूं। तीसरा लेंथ, लेंथ न लंबाई ओ एम की, ओ एम की लंबाई एक्स वन है। ओ एम की लंबाई एक्स वन है।
ओ एम की लंबाई क्या है? एक्स वन है। अब चौथा फोर्थ पॉइंट हम लिखने जा रहे हैं और वह है ओ एन की लेंथ, लंबाई। भाई किसकी लंबाई? ओ एन की। ओ एन की लंबाई आपकी यहां पर एक्स टू है। ओ एन की लंबाई क्या है? एक्स टू है। मैंने ओ एन की लंबाई क्या ली है? आप देखिए, मैंने एक्स टू ली है, एक्स टू। तो अब मैं अगला कार्य, अब मुझे ए बी का प्रक्षेप, ए बी का पांचवा पॉइंट लिखना चाहता हूं। पांचवें पॉइंट को मैं यहां पर बड़े आराम से लिखना चाहता हूं। ए बी रेखा का प्रक्षेप, प्रक्षेप, ए बी रेखा का प्रक्षेप ओ एक्स पर, ओ एक्स पर, किस पर? ओ एक्स पर। अंग्रेजी में कहेंगे हम लोग, इंग्लिश में इस प्रकार, the projection, the projection, projection of line A B on O X axis. The projection of line A B on X, O X, A B रेखा का प्रक्षेप। अब ए बी रेखा का प्रक्षेप क्या होगा? तो ए बी रेखा का प्रक्षेप देखिए, ए बाई ए बी की छाया क्या बन रही है? एम एन। ये एम एन है, यह PROJECTION है। ए पर, यहां पर ए बी की छाया, ए बी का प्रक्षेप ओ एक्स पर कितना बन रहा है? एम एन बन रहा है। क्या बन रहा है? एम एन, एम एन बन रहा है, एम एन बन रहा है। तो इसे हम एम एन तो लिखेंगे। ये क्या है? प्रक्षेप है। किस पर है?
किस पर प्रक्षेप है? एक अक्ष पर प्रक्षेप है। तो एम एन कैसे प्राप्त होगा साहब? तो एम एन को हम प्राप्त करना है तो ओ एन में से, ओ एन लंबाई में से आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए ओ एम लंबाई, है ना? ओ एन में से ओ एम घटा दीजिए तो एम एन आ जाएगी। किसमें से क्या घटाना है? देखिए ओ एन और घटा रहे हैं हम, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं ओ एम। अब आप ही बताइए, यहां पर मुझे एम एन मिलाना है तो एम एन क्या आया? ओ एन का मान, ओ एन का मान कितना है? एक्स टू, और ओ एन का कितना है? ओ एन का है एक्स वन। तो यह आपका कितना हुआ? X two minus X one. ये X two minus X one क्या कहलाता है आपका? यहां पर ये X two minus X one ये एम एन है। एम एन क्या मिला है हमें? X two minus X one मिला है। ये प्रक्षेप की लंबाई हो गई, ये प्रक्षेप हो गया, ये प्रक्षेप कहलाता है, प्रक्षेप कहलाता है। इसे हम ए द्वारा भी व्यक्त करते हैं, स्मॉल ए द्वारा भी व्यक्त किया जाता है। इट इज डिनोटेड बाय, अर्थात ये क्या हुआ? यह PROJECTION हो गया। कौन हो गया? इसे कहते हैं PROJECTION। प्रो PROJECTION छाया, PROJECTION छाया, छाया। किस पर छाया? ए बी रेखा की छाया। देखिए ए बी रेखा की छाया आपकी क्या कहलाएगी? एम एन। ये देखिए डार्क बिल्कुल कर दिया, ये एम एन है, ये छाया है। किस पर है? ओ एक्स पर। M N is PROJECTION of a line A B on O X. तो प्रिय मित्रों, यह आज मैंने आपको PROJECTION के बारे में, छाया के बारे में, पॉइंट नंबर एक के बारे में आपको बताया, प्रक्षेप के बारे में समझाया, जो बहुत आसान तरीके से हर कोई व्यक्ति सीख सकता है। इसे जरूर सीखना चाहिए।
अगले समय पर मैं आपको दिक अनुपात दिक अनुपात, दिक को जाएँ तथा दो बिंदुओं के बीच की दूरी के बारे में अवश्य बताऊँगा। धन्यवाद।